Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ चार बड़े अपडेट्स के बारे में जो अभी-अभी रिसेंटली IGNOU की तरफ से अपडेट किए गए हैं। और ये जो चार अपडेट हैं ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। क्या है वो अपडेट मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए, जो फर्स्ट अपडेट आया है IGNOU की तरफ से वो आया है आपके जून 2023 टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो स्टेटस है आपको 26 सितंबर का शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पर ये जो अपडेट है ये आज भी आ सकता है, क्योंकि, अ, जो दूसरा मैं आपको अपडेट बताने वाला हूँ वो इसी से रिलेटेड है। तो ये अपडेट आप देख रहे होगे रीवैल्यूएशन का। तो ये अपडेट अभी-अभी पब्लिश किया गया है IGNOU की तरफ से रीवैल्यूएशन का। तो स्टेटस भी आप देख सकते हो, 27 सितंबर का रीवैल्यूएशन का स्टेटस अपडेट किया गया है। तो चांसेस हैं कि आज आपका जो टर्म एंड एग्जाम रिजल्ट है उसका भी अपडेट आ सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आए, लेकिन क्योंकि, अ, बहुत बार देखा गया है कि मैक्सिमम टाइम्स जो रीवैल्यूएशन और टर्म एंड एग्जाम का रिजल्ट होता है वो साथ ही में अपडेट किया जाता है। तो अगर ये रीवैल्यूएशन का अपडेट आ जाया है तो शायद आपका जो टर्म एंड एग्जाम का रिजल्ट है वो शाम तक आ सकता है। चांसेस हैं आ सकता है। अगर आएगा तो मैं आपको ज़रूर इस चैनल पर अपडेट कर दूँगा। तो ये दो अपडेट हो गए। और जो तीसरा अपडेट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा अपडेट आया है आपके जून 2023 असाइनमेंट स्टेटस का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 25 सितंबर को इस स्टूडेंट के दो असाइनमेंट्स का स्टेटस अपडेट किया गया है। और जो पिछला जो असाइनमेंट स्टेटस है वो पच्चीस सप-, पंद्रह सितंबर को अपडेट किया गया था। और अभी उसके बाद 25 सितंबर को कई सारे स्टूडेंट्स का असाइनमेंट स्टेटस भी अपडेट किया गया है। तो आप अगर ऐसे स्टूडेंट हो जिसके असाइनमेंट सबमिट हो चुके हैं और रिजल्ट अपडेट हो चुका है तो आप अपना असाइनमेंट स्टेटस भी चेक कर लेना, क्योंकि जो असाइनमेंट स्टेटस होता है वो आपके रिजल्ट के साथ-साथ ही अपडेट किया जाता है। तो ये बहुत बड़ा अपडेट है। 25 सितंबर को कई सारे स्टूडेंट्स का रिजल्ट और ये जो, अ, असाइनमेंट स्टेटस है ये अपडेट किया गया है, तो आप भी अपना स्टेटस चेक कर सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपका स्टेटस यहाँ पर शो होता है तो टाइम टू टाइम अपना ग्रेड कार्ड भी चेक करते रहना, क्योंकि स्टेटस अपडेट होने के बाद कभी भी आपके मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो सकते हैं। तो ज़रूरी है कि आप अपना ग्रेड कार्ड भी साथ ही साथ चेक करते रहा करो, क्योंकि मेन चीज़ है कि आपके मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट होने चाहिए, चाहे फिर वो असाइनमेंट्स के मार्क्स हों, चाहे फिर वो, अ, आपके थ्योरी एग्जाम के मार्क्स हों।
नेक्स्ट अपडेट जो आया है वो आया है आपका ग्रेड कार्ड का। तो जो भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके आ, उनका असाइनमेंट स्टेटस अपडेट हो चुका है और असाइनमेंट स्टेटस अपडेट हुए एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया है, उन स्टूडेंट्स के मार्क्स को ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिया गया है और जो स्टूडेंट्स का रिजल्ट आ गया है उनके भी मार्क्स को ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिया गया है। तो अगर आप स्टूडेंट हो जिसका कि रिजल्ट और असाइनमेंट का स्टेटस अपडेट हो गया है, वो अपना रिजल्ट अपने ग्रेड कार्ड में भी चेक कर सकते हैं। तो ये ऐसे चार बड़े अपडेट हैं जो अभी अभी रिसेंटली IGNOU की तरफ से पब्लिश किए गए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.